और दोस्तों, स्वागत आपका हमारे YouTube channel में। और आज हम बात करेंगे, आपको बताएँगे कि हमारे आर्म होल में फुग्गा क्यों बनता है, किस वजह से बनता है, क्या कारण है और उसे रोकने के क्या उपाय है। ये हमारे ब्लाउज का बैक पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे मुझे शोल्डर चाहिए फाइव इंच, थर्टी साइज में मुझे कितने चाहिए यहाँ पे नाइन इंच नेक के अकॉर्डिंग फाइव इंच। अब आपने यहाँ पे ले लिए साढ़े पांच इंच, ये मैंने साढ़े पांच इंच यहाँ पे ले लिए। अब ये साढ़े पांच यहाँ से लिए तो मैं साढ़े पांच भी यहाँ से भी लूंगी। तो ये देखिए, ये जो लाइन है यहाँ पे आएगी और अब जब मैं इसमें शेप लगाऊंगी तो ये देखिए सवा इंच का यहाँ पे आता है। अब इस शेप को मैं यहाँ पे मिलाऊंगी तो ये इस प्रकार से कुछ होगा, इसका जो राउंड शेप है वो ऐसे होगा। तो अब ये जो यहाँ आने वाला शेप था वो वहां चला गया आपकी साढ़े पांच इंच शोल्डर लेने की वजह से। तो ये जो इतनी लूजपन रहेगा ये जो, तो यहाँ से आपका क्या होगा, फुग्गा ही पड़ेगा ना। जो आपने एक्स्ट्रा लिया है यहाँ से, तो उसकी वजह से आपको फुग्गा पड़ता है। इसी प्रकार मैं आगे के पार्ट्स की भी आपको बता देती हूँ कि आगे के पार्ट्स में ही ऐसा किस प्रकार से हो जाता है। ये बैक साइड का पार्ट था।
अब देखिए ये हमारे आगे का पार्ट है। यहाँ पे भी जैसे मैंने बैक साइड का हमने साढ़े पांच लिया तो यहाँ से भी हम साढ़े पांच इंच शोल्डर लेंगे। तो ये शोल्डर हमने यहाँ पे देखो साढ़े पांच इंच ले लिया है, जबकि हमें थर्टी टू में चाहिए कितने, पांच इंच चाहिए। आपने लिए कितने, साढ़े पांच ले लिए। अब बताओ कि ये जो इतने यहाँ पे आना चाहिए, आपके मुड्ढे का जो राउंड शेप होता है यहाँ पे आना चाहिए, तो आप इतना दूर लेंगे। ये वाली आपकी लाइन है और जो शेप आएगा आपका वो आएगा यहाँ पे, यहाँ पे शेप आएगा। तो आप इस प्रकार से ये शेप लगाओगे, ठीक है। आपने ऐसे शेप लगा दिया। अब जो आपकी ये सिलाई की लाइन यहाँ आनी चाहिए मुड्ढे की नेक लाइन के बाद में, तो यहाँ पे आनी चाहिए। वो आपने अगर यहाँ पे सिलाई की लाइन आई है तो आपकी यहाँ पे जोल नहीं पड़ेगा तो क्या होगा, यहाँ पे आपको फुग्गा नहीं आएगा तो क्या होगा, बताइए आप। क्यों क्यों आया है ये? क्योंकि ये आपने बहुत ज्यादा ले लिया, दूर ले लिया है। इसकी जो यहाँ पे पांच इंच पे कटिंग होनी चाहिए वो आपने साढ़े पांच पे कटिंग की है। तो यही हमारी मिस्टेक होती है जिसके कारण आपके बाजू में फुग्गा आता है। तो जो लोगों के आता है वो अपनी कटिंग को समझे और हमारा ये जो चार्ट है इसके अकॉर्डिंग शोल्डर, नेक विड्थ आप ले, आप आर्मोल इसके अकॉर्डिंग ले, आपकी अच्छी कटिंग होगी, बहुत सुंदर होगी। और ध्यान रखें ब्रॉड नेक हो तो आप इनमें से भी कुछ कम कर लें। ब्रॉड मतलब यानी ब्रॉड जो किसे कहते हैं, ब्रॉड इसे कहते हैं जो कि चौड़ाई में ज्यादा हो। ये तो नॉर्मली डीप नेक है और ये जो फैला हुआ है इसको हम ब्रॉड नेक कहते हैं। तो इसके अंदर आप और थोड़ा सा कम कर लें शोल्डर, ताकि आपके शोल्डर ना गिरे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, अच्छा लगा हो, समझ में आया हो कि हाँ ये सही है, ओके है, इनका मेजरमेंट जो हमने बताया है, तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि भविष्य में भी आपको अच्छी अच्छी जानकारियां मिलती रहे, अच्छी अच्छी कटिंग सीखने को मिले, अच्छी अच्छी डिजाइन देखने को मिले। Thank you.